दोस्तों नमस्कार, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं Instagram आईडी को कैसे डिलीट किया जाता है या आप कह सकते हैं Instagram अकाउंट को डिलीट कैसे किया जाता है। चलिए मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताता हूं। सबसे पहले Instagram एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। आपको कहीं पे भी वीडियो को स्किप नहीं करना है, नहीं तो आप डिलीट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि बहुत सारा घुमा फिरा के Instagram जो है ऑप्शन दिया है डिलीट करने का। वो ऑप्शन आपको जब पूरा देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा। तो जैसे जैसे हम तरीके बताएंगे उसी तरह से आपको फॉलो करना है, तो आप भी आसानी तरीके से Instagram को डिलीट कर पाएंगे। इसके लिए आप अपने Instagram ऐप्स पे आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और जैसे ही आप अपने प्रोफाइल में आ जाएंगे और यहाँ पे थ्री लाइन पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इस पेज को थोड़ा सा आप ऊपर कर देंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं हेल्प वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद फिर से हेल्प सेंटर का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक थ्री लाइन का ऑप्शन है, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं मैनेज योर अकाउंट, तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। बिल्कुल आप स्टेप बाय स्टेप देखेंगे, बिल्कुल आप डिलीट कर पाएंगे Instagram आईडी या Instagram अकाउंट को। तो यहाँ पे देख सकते हैं डिलीट योर अकाउंट, तो यहाँ से आपका delete Instagram नहीं होगा, क्योंकि यहाँ से सफ़र चालू हो जाता है Instagram delete करने का। तो यहीं से आप शुरू कर सकते हैं Instagram को डिलीट करना। तो चलिए हम डिलीट योर अकाउंट वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं डिलीट योर Instagram अकाउंट, तो इस वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कहीं पे भी ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा कि Instagram delete kaise kare. तो यहाँ पे डिलीट योर Instagram का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। तो आपको किस ऑप्शन पे जाना है बहुत ही ध्यान से देखना है। और जैसे ही सेकेंड ऑप्शन पे आप देख सकते हैं, जैसे ही इस सेकेंड ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे भी आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा Instagram को डिलीट करने का। तो यहाँ पे आपको कैसे डिलीट करना है, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एक आपको ऑप्शन ऊपर में मिलता है, यहाँ पे देख सकते हैं Instagram अकाउंट, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है इस जगह आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे और चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, तो इस पेज को थोड़ा सा आप ऊपर करेंगे और ऊपर करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिलीट योर Instagram अकाउंट, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं एंड्रॉयड ऐप्स हेल्प का एक ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे आपको फिर से क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको बहुत सारा ऑप्शन मिलेगा, लेकिन आपको सेलेक्ट करना है मोबाइल ब्राउज़र हेल्प। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको बहुत ही ध्यान से देखना है, बिल्कुल आपको स्टेप बाय स्टेप देखना है।
आपको इसी तरह से फॉलो करना है, तभी आप Instagram को डिलीट कर सकते हैं। तो इस पेज को थोड़ा सा आप ऊपर करेंगे, जैसे ही आप ऊपर करते जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि डिलीट योर अकाउंट का ऑप्शन आपको यहाँ पे दिया जाता है। तो यहाँ पे चलिए हम क्लिक कर देते हैं। तो यहीं से फाइनली आप डिलीट कर पाएंगे डिलीट योर अकाउंट। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, एक फिर से नया पेज आपके सामने में खुलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कितना घुमा फिरा के ये ऑप्शन Instagram ने दिया है कि बहुत अंदर में दिया है कि आप डिलीट ही नहीं कर सकते हैं, आप Instagram को छोड़ के ही नहीं जा सकते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊंगा कैसे परमानेंट डिलीट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस पेज पे आ गया है डिलीट योर अकाउंट। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको डिलीट किस कारण से करना चाहते हैं, एक रीज़न आपको देना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। तो कोई भी इनमें से कोई भी आप रीज़न दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। हम चलिए ये रीज़न दे देते हैं। और यहाँ पे जो आपका Instagram अकाउंट का पासवर्ड है या जो Instagram आईडी का यहाँ पे पासवर्ड है वो यहाँ पे आपको इंटर करना है। अगर आपको पासवर्ड मालूम नहीं है तो फॉरगेट पासवर्ड पे आप क्लिक करके पता कर सकते हैं Instagram अकाउंट का पासवर्ड क्या है। वैसे मैं एक वीडियो बनाया हूँ किस तरह से Instagram अकाउंट का पासवर्ड पता कर सकते हैं, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलिए मुझे जो है पता है Instagram अकाउंट का पासवर्ड, तो यहाँ पे पासवर्ड इंटर कर देंगे। तो Instagram अकाउंट का पासवर्ड हम दे चुके हैं। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिलीट। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो भी आपका यूज़र आईडी होगा Instagram का वो भी यहाँ पे आपको शो करेगा। जैसे ही आप डिलीट वाले बटन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपका तुरंत Instagram account delete नहीं होगा, आपका एक महीने के बाद डिलीट होगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं आज है 18 अप्रैल, तो यहाँ पे 18 मई को ये डिलीट होगा Instagram अकाउंट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तुरंत डिलीट नहीं होता। हालांकि मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर एक महीने के अंदर में अगर इसी अकाउंट को इसी आईडी से आप लॉगिन कर लेते हैं तो आपका डिलीट कभी भी नहीं होगा। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है। जब यहाँ पे एक बार आप डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं तो आप जो है 30 दिन तक जो है इस आईडी को, इस Instagram अकाउंट को आपको लॉगिन नहीं करना है। तो जैसे ही डिलीट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करते हैं, पूछा जाता है क्या सच में आप डिलीट करना चाहते हैं, तो ओके वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका Instagram अकाउंट जो है डिलीट हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने Instagram अकाउंट को, Instagram आईडी को डिलीट कर सकते हैं।